नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sarkari job shorts की इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, मैं बहुत ही बेहतरीन भर्ती आपको अक्टूबर महीना ये जो है ख़त्म होने वाला है, अंतिम चल रहा है, इसमें आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन भर्ती की जानकारी लेकर आया हूँ, जो कि है स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल, जो कि गवर्नमेंट स्कूल है, आप सभी जानते हैं। और ये शिक्षक भर्ती ही है, समझ जाइए दोस्तों, क्योंकि इसमें संविदा शिक्षक के रूप में बहुत ज़्यादा अच्छी सैलरी यहाँ प्रोवाइड आपको कराई जाएगी। आठ शासकीय स्कूलों में ये जो भर्ती निकली है अक्टूबर 2024 की, बहुत अच्छी भर्ती है। तो स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल में इस साल की दोस्तों अक्टूबर महीने की बड़ी भर्ती आप देख पा रहे होंगे। इतने सारे पद एक साथ हैं, विश्वास आपको भी नहीं होगा। छत्तीसगढ़ के प्रत्येक अभ्यर्थी इसमें पात्र हैं। अब एक जो चीज़ मैं बोलने वाला हूँ, शायद इससे आपके होश उड़ जाए। जी हाँ, हिंदी माध्यम वाले भी हैं इसमें पात्र। तो आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों कि हिंदी माध्यम वाले कैसे इसमें पात्र होंगे। इसमें हिंदी माध्यम वाले जो है पढ़ाई किए हैं, हम सभी स्वामी आत्मानंद यानी कि सेजेस स्कूल को हमेशा से यही देखते आए हैं कि अंग्रेजी टीचर की पढ़ाई अगर आपने की है, अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई की, तभी आप यहाँ पर शिक्षक बन पाएंगे। अदरवाइज जो हिंदी माध्यम का विद्यार्थी है वो इस प्रकार की वैकेंसी जो आती है आत्मानंद स्कूल की, उसको ओपन तक नहीं करता है। लेकिन इस बार ऐसी गलती नहीं करना है, क्योंकि इसमें हिंदी माध्यम वालों को मौका दिया जा रहा है। दोस्तों, कुछ ऐसे पद हैं जिसमें हिंदी माध्यम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी सैलरी आपको अच्छी खासी देखने को मिलने वाली है। तो वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य में आने वाली समस्त महत्वपूर्ण छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी भर्ती विज्ञापनों की जानकारी आपको इस यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलती ही रहेगी लगातार, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगी। तो चलिए चलते हैं विभागीय विज्ञापन की तरफ और पूरा जानकारी जो वहाँ पर जो दिया गया है उसे मैं आपको सरल आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ। सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं विभागीय विज्ञापन में। ये सबसे पहले आप देखिए, कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी एवं सचिव सेजेस यानी कि स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय संचालन एवं प्रबंधन समिति जिला जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ में चौबीस सॉरी तेईस दस दो हज़ार चौबीस को भर्ती जारी की गई है। ये जो है बैकलॉग पदों की है जो भर्ती की जा रही है, यानी कि बैकलॉग संविदा जो पद है उनकी भर्ती यहाँ पर की जा रही है। साफ साफ मेंशन किया गया है इनके द्वारा कि संविदा कर्मचारी जो है आठ शासकीय स्कूलों में उन्होंने क्या किया, या तो अपना त्यागपत्र दे दिया है, रिज़ाइन दे दिया, हो सकता है उनका रेगुलर जॉब लग गया हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जहाँ रेगुलर टीचर के जॉब लग गया था तो संविदा पद को लोग छोड़े। इसके अलावा कई लोगों ने ज्वाइनिंग ही नहीं किया था क्योंकि उनका भी इसी प्रकार से किसी अच्छे पोस्ट में लग गया था तो वो संविदा पद में नहीं है। तो यही बैकलॉग संविदा पदों की भर्ती की जा रही है। इससे पहले भी बिलासपुर जिले में अच्छी खासी बड़ी भर्ती की गई थी, आप सभी को पता होगा, और आवेदन भी कितने आए थे वो तो आप जानते ही होंगे। आवेदन आने की संभावना इसमें भी बहुत अच्छी खासी देखने को मिलेगी। अंतिम तिथि की बात की जाए तो छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस अंतिम तिथि रखी गई है, रात्रि बारह बजे तक। आपको ऑनलाइन आवेदन करना है जांजगीर चांपा जिले की ऑफिशियल वेबसाइट पर, केवल ऑनलाइन ही करेंगे, इसके अलावा किसी माध्यम से स्वीकार नहीं की जाएगी।
अब आप देखेंगे स्कूल वाइज स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट माध्यम जो है अंग्रेजी माध्यम उत्कृष्ट विद्यालय क्रमांक एक जांजगीर चांपा के लिए सबसे पहला है। प्रयोगशाला सहायक अंग्रेजी माध्यम। अब आप बोलेंगे सर आपने शुरू में हमें हिंदी माध्यम बोला, यहाँ तो अंग्रेजी माध्यम दिख रहा है, तो मैं यही बोलूँगा कि अभी वीडियो में जो है ट्विस्ट आना बचा हुआ है, तो वीडियो को आप देखते चलिए। आपको मैं ज़रूर जो थंबनेल में यानी कि शुरुआत में बताया हूँ वो आपको मैं यहाँ पर साबित करके दिखा भी दूंगा। तो पहला जो है प्रयोगशाला सहायक है अंग्रेजी माध्यम, इसके लिए आपके पास सब्जेक्ट होना चाहिए, यानी कि अंग्रेजी मीडियम इंग्लिश मीडियम से आपने पढ़ाई की हो। जीव विज्ञान विषय आपके जो है जो निर्धारित योग्यता होना चाहिए उसमें जीव विज्ञान होना चाहिए, और जीव विज्ञान के पढ़ाने के लिए ही यहाँ पास आपसे जो है शिक्षक भर्ती के लिए या संविदा शिक्षक सीजीएस भर्ती के लिए आपसे आवेदन मंगाए जा रहे हैं। तो जीव विज्ञान विषय पढ़ाने के लिए आपसे जीव विज्ञान के प्रयोगशाला, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जीव विज्ञान के प्रयोगशाला सहायक के लिए आपसे यहाँ भर्ती निकाली जा रही है, जो कि पच्चीस हज़ार तीन सौ सैलरी है। अनुसूचित जनजाति के लिए मात्र एक पद आया हुआ है। तो इसमें प्रयोगशाला बनने के लिए भी आपके पास अंग्रेजी माध्यम का ही पूरा डिग्री डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अगला स्कूल है अकलतरा स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय अकलतरा। इसमें भी शिक्षक अंग्रेजी माध्यम ही आपको देखने को मिलेगा, हिंदी माध्यम वाले रुकिए जरा, अभी वीडियो बचा बहुत लंबा है। शिक्षक अंग्रेजी माध्यम, अगर गणित विषय पढ़ाना है, विज्ञान विषय पढ़ाना है, इसमें आपको सामाजिक विज्ञान दोनों तीनों के लिए अलग अलग है। आपको टीचर की भर्ती आई है, यानी कि सैलरी पच्चीस हज़ार चार सौ यहाँ पर, सॉरी पैंतीस हज़ार चार सौ इसकी सैलरी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पास आप देखेंगे तो शिक्षक यानी कि टीचर बोलते हैं, ठीक है। प्रयोगशाला सहायक जिसका आप जानते हैं लैब टेक्नीशियन या असिस्टेंट लैब टेक्नीशियन बोलते हैं। शिक्षक को इंग्लिश में टीचर, क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन होता है इसमें, पीजीटी टीजीटी करके हम लोग भी समझ नहीं पाते हैं, तो मैं बता रहा हूँ हिंदी में आपको। तो गणित विषय के लिए, गणित विषय पढ़ाने के लिए आपके पास स्नातक वगैरह होना चाहिए, नीचे उसका डिटेल बताऊंगा, विज्ञान के लिए, सामाजिक विज्ञान के लिए। अब दोस्तों बात करें सहायक शिक्षक के लिए, असिस्टेंट टीचर के लिए पच्चीस हज़ार तीन सौ सैलरी, इनमें पद देखिएगा आरक्षित के लिए है, इसमें पद अनुसूचित जनजाति के लिए। इसी प्रकार असिस्टेंट जो है लैब टेक्नीशियन जो है उसके लिए भी अंग्रेजी माध्यम रखी गई है, एक पद एक पद पच्चीस हज़ार तीन सौ। अब थोड़ा हिंदी माध्यम वाले लोगों के लिए भी यहाँ पर सोचा गया है। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम उत्कृष्ट विद्यालय बलौदा के लिए है। व्याख्याता यानी कि लेक्चरर इंग्लिश मीडियम अपने आपके पढ़ाने के लिए होना चाहिए। इसमें वाणिज्य यानी कि कॉमर्स विषय के लिए वैकेंसी निकाली जा रही है। कॉमर्स सब्जेक्ट के टीचर के लिए एक पद है टोटल, अनुसूचित जनजाति के लिए एसटी के लिए सैलरी अड़तीस हज़ार एक सौ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों बात करें व्याख्याता भी निकला है हिंदी माध्यम। जी हाँ दोस्तों, व्याख्याता हिंदी माध्यम निकला। अगर आपने हिंदी माध्यम से पढ़ाई की है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेक्चरर के लिए गणित विषय पढ़ाने के लिए एक पद है जो कि जनरल के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ सैलरी रखी गई है। शिक्षक हिंदी माध्यम, जी हाँ दोस्तों, अगर आप टीचर हिंदी मीडियम से हैं, हिंदी मीडियम से टीचर बनना चाहते हैं तो आप अगर संस्कृत विषय की आपके पास निर्धारित योग्यता जो अभी नीचे बताऊंगा वो है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने हिंदी मीडियम मीडियम की पढ़ाई भी क्यों ना की हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके अलावा शिक्षक कंप्यूटर, इसके लिए दोस्तों कोई माध्यम नहीं रखा गया है। सहायक यानी कि हिंदी इंग्लिश इसमें दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ माध्यम लिखा हुआ नहीं है। सहायक शिक्षक अंग्रेजी माध्यम, इसमें एक पद आया हुआ है। सैलरी यहाँ पर देखते जाइएगा आपको, मैं इसे मैं स्क्रॉल करके ऊपर कर देता हूँ। प्रयोगशाला सहायक अंग्रेजी माध्यम एक पद आए हैं पच्चीस हज़ार तीन सौ आठ। यहाँ पर टोटल पाँच पद आपको देखने को मिल गए इस स्कूल में। इससे पहले तीन पद आपको, उससे पहले एक पद आपको देखने को मिले थे। अब चलिए यहाँ पर स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय बहनीडीह, यहाँ पर से स्कूल का नाम है, ठीक है, बमहनी डी लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। इसमें भी दोस्तों आप देखेंगे कि व्याख्याता अंग्रेजी माध्यम तो आया है, जो कि संस्कृत विषय के टीचर के लिए, जीव विज्ञान टीचर के लिए, भौतिक के लिए, वाणिज्य के लिए, ठीक है। इसमें सैलरी रखी गई है साफ साफ अड़तीस हज़ार एक सौ। लेकिन अब नीचे अगर आप देखेंगे तो व्याख्याता हिंदी माध्यम भी आया है, जो कि जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के लिए एक पद है, जनरल के लिए अड़तीस हज़ार एक सौ। तो हिंदी माध्यम वाले टूट पड़ो भाई, अप्लाई जरूर करो। शिक्षक अंग्रेजी माध्यम के लिए आया है, गणित, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान। प्रधान पाठक भी आया है दोस्तों, बहुत ही खतरनाक। एचएम का भी यहाँ पास वैकेंसी निकला है प्राथमिक के लिए, एक पद है, यहाँ पर एचएम की सैलरी है पैंतीस हज़ार चार सौ ही रखी गई है। तो प्राइमरी एचएम अगर बनना है तो उसकी सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ आपको देखने को मिलेगी। सहायक शिक्षक अंग्रेजी माध्यम पच्चीस हज़ार तीन सौ की सैलरी है। टोटल यहाँ पर दस आपको टोटल यहाँ बारह पद देखने को मिलेंगे। माफ़ कीजिएगा यहाँ पर मैंने गलत बताया, ये पाँच नहीं ये नौ होगा टोटल योग, ठीक है। यहाँ एक एक सिंगल सिंगल किया गया अनारक्षित का केवल है, ये टोटल नौ यहाँ पास हो गए, इसके ऊपर टोटल छः यहाँ पास हो गए, इसके ऊपर एक था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये बारह हो गया। अब स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय पामगढ़, इसमें भी अगर आप देखेंगे तो इसमें संपूर्ण अंग्रेजी माध्यम के शिक्षकों के लिए व्याख्याता अंग्रेजी माध्यम, शिक्षक अंग्रेजी माध्यम, प्रधान पाठक अंग्रेजी माध्यम, सहायक शिक्षक और प्रयोगशाला सहायक। टोटल सैलरी और यहाँ पर जानकारी दी गई है। टोटल तेरह पद यहाँ आपको देखने को मिलेंगे। स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय जांजगीर चांपा में ये अंग्रेजी माध्यम के लिए है, तो पच्चीस हज़ार तीन सौ सैलरी है, सहायक शिक्षक है, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम विद्यालय उत्कृष्ट विद्यालय B P B D M Saragaon के लिए है। व्याख्याता शिक्षक, सहायक शिक्षक तीनों ही अंग्रेजी माध्यम के लिए। सब्जेक्ट यहाँ पर दिया गया है, पदों की जानकारी आपको नीचे दी गई है। नवागढ़ में भी निकला है शिक्षक और सहायक शिक्षक के लिए, यहाँ पर संपूर्ण डिटेल आप देख पाएंगे। अब देख लीजिए व्याख्याता के लिए दोस्तों, व्याख्याता के लिए क्या क्या है यहाँ पर आप देख पाएंगे। अंग्रेजी माध्यम विद्यालय हेतु व्याख्याता हिंदी एवं संस्कृत को छोड़कर, यानी कि अगर अंग्रेजी माध्यम स्कूल है तो वहाँ पे अगर आपकी टीचर वैकेंसी आ रही है, संविदा शिक्षक वैकेंसी आ रही है, तो उसके लिए हिंदी विषय की अगर आई है या संस्कृत की आई है तो उसे छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्टों, सभी पदों के लिए अंग्रेजी मीडियम से पढ़ाई होना आपके पास चाहिए। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो हिंदी माध्यम के पदों के लिए माध्यम की कोई बाध्यता नहीं होगी, साफ साफ लिखा गया है, ध्यान रखिएगा। हिंदी माध्यम के जो पद, हिंदी माध्यम के पदों के लिए कोई माध्यम की बाध्यता नहीं बोला जा रहा, तो जो जो हिंदी बताया हूँ वहाँ किसी प्रकार के माध्यम की बाध्यता नहीं है। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन आपके लिए जानकारी भरा है तो वीडियो पूरा देखिएगा। व्यावसायिक योग्यता बीएड होना चाहिए। शैक्षणिक व्याख्याता है तो इसमें टेट वेट नहीं लगता है दोस्तों। शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त संस्था से क्या क्या है देख लीजिए, स्नातकोत्तर वगैरह आपके पास होना चाहिए।
ये क्या दिया हुआ है तो ये देख लीजिए, विषय समूह हिंदी के लिए हिंदी, अंग्रेजी के लिए अंग्रेजी, संस्कृत के लिए क्या क्या होना चाहिए, इस प्रकार की योग्यता आपके पास देख इतने सब्जेक्ट होने चाहिए आपने जो पढ़ाई किया है। यानी कि हिंदी सब्जेक्ट के लिए टीचर के लिए निकला है तो हिंदी आपके सब्जेक्ट होना चाहिए किसी ना किसी, या तो आपने ग्रेजुएशन किया है तो हिंदी आपने तीनों साल, मान लो आपने बीएससी किया है तो बीएससी के तीनों year, first year, second year, final year, तीनों ईयर आपके एक सब्जेक्ट कम से कम हिंदी होना चाहिए। इसी प्रकार इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश सब्जेक्ट का टीचर है तो एक सब्जेक्ट हमेशा आपके पूरे स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन तक हिंदी होना चाहिए। संस्कृत के लिए ये है, भौतिक के लिए भौतिक होना चाहिए, गणित वाले लोग के गणित होना चाहिए, जीव विज्ञान वाले के लिए जीव विज्ञान। समझ गए ना आप, जैसे बीएससी किए हैं तो गणित से किए हैं तो सभी आपके पास हो जाएंगे, कॉमर्स कॉमर्स से किए सभी चीज़ हो जाएंगे, जीव विज्ञान से किए तो सभी चीज़ आपके यहाँ पास ऑटोमेटिक आ जाएंगे। अब आप देखेंगे शिक्षक अंग्रेजी माध्यम के लिए क्या क्या योग्यता है, यहाँ पास मेंशन है, आराम से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसे धीरे धीरे पढ़िए आप। यहाँ पास आप देखेंगे हिंदी माध्यम के पदों के लिए high school, higher secondary school परीक्षा के लिए कोई माध्यम की बाध्यता नहीं, यानी कि दसवीं बारहवीं में अगर आप हिंदी मीडियम से भी पढ़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों हिंदी मीडियम टीचर के लिए। व्यावसायिक योग्यता दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, बीएड उत्तीर्ण होना चाहिए। यहाँ पर दिया गया देखिए स्नातक के लिए, शिक्षक के लिए इस प्रकार का आपका जो है ग्रुप होना चाहिए सब्जेक्टों का। अंग्रेजी के लिए अंग्रेजी साहित्य स्नातक स्तर पर एक विषय रहा हो जो मैंने बताया, संस्कृत है तो संस्कृत स्नातक स्तर पर एक विषय रहा हो, यहाँ बताया गया है। इससे पहले जो था ये जो था दोस्तों, एक चीज़ मैंने यहाँ पर मिस्टेक आपको कर दी बताने में, ये जो है व्याख्याता के बारे में इससे पहले वाला था। तो हिंदी जो है, हिंदी स्नातक स्तर की बात नहीं कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन आपका हिंदी में होना चाहिए, अंग्रेजी के लिए अंग्रेजी में पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, ये समझिएगा। मैंने स्नातक थोड़ा वहाँ पर देख लिया था, शिक्षक के लिए मैं बता रहा था, शिक्षक के लिए जो मैंने बताया कि आपके ग्रेजुएशन लेवल पर एक सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। सहायक शिक्षक के लिए अंग्रेजी माध्यम के लिए ये देख सकते हैं क्या क्या डिटेल है, डी एड बी एड वगैरह आपके पास होना चाहिए, सी जी टी ई टी या सी टेट होना चाहिए, बी एड हटा दिया गया है, साफ साफ मेंशन कर दिया गया है। प्रयोगशाला सहायक के लिए क्या क्या है देख लीजिए। प्रधान पाठक प्राथमिक अंग्रेजी माध्यम के लिए क्या है थोड़ा देख लेते हैं। इंग्लिश मीडियम से आपके पास दसवीं बारहवीं होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, सी टेट सी जी टेट होना चाहिए, योग्यता मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पचास परसेंट अंकों के साथ स्नातक मांगा जा रहा है, ठीक है। लेकिन सहायक शिक्षक अगर आप देखेंगे तो सहायक शिक्षक में आपसे क्या है, स्नातक नहीं मांगा जाता है, केवल बारहवीं बेसिस से आपकी जॉब लगती है। लेकिन वहीं अगर आपको प्राइमरी का टीचर बनना है तो आपसे केवल बारहवीं का रिजल्ट के अनुसार मेरिट बनेगा। अगर आपको प्राइमरी का एचएम बनना है तो आपके पास ग्रेजुएशन की भी डिग्री होनी चाहिए। कंप्यूटर शिक्षक के लिए भी यहाँ पर दिया गया है, आप देख पा रहे होंगे सामान्य से जान के। संविदा भर्ती के लिए महत्वपूर्ण निर्देश जो है छत्तीसगढ़ सिविल सेवा अधिनियम 2012 के तहत की जाएगी, यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा आगे बढ़ें, जो भी है अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए, प्रमाण पत्र आपको जारी करना है, ऑनलाइन आवेदन करना है, ये लिंक दिया गया है। बाकी डिटेल आप देख लीजिएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होता चला जा रहा है तो मैं इतना लंबा वीडियो नहीं बना पाऊंगा दोस्तों, क्योंकि आप ही को दिक्कत होगा।
संविदा नियुक्ति है दोस्तों, तो आपको नियमित कर्मचारियों की जैसे पात्रता तो नहीं होगी, लेकिन सैलरी आपको अच्छी खासी देखने को मिलेगी। और आपको बता दूं दोस्तों कि संविदा शिक्षक जो हैं छत्तीसगढ़ में लगभग यहाँ पर बारह से तेरह हज़ार संविदा शिक्षक कार्यरत हैं आत्मानंद स्कूलों में। तो ये बहुत बड़ा संघ बन चुका है और निश्चित ही आगे चल के ऐसा माना जाता है कि इन्हों भी रेगुलर कर दिया जाएगा। ये एज अ शिक्षाकर्मी के रूप में ही कार्य कर रहे हैं। शिक्षक सहायक शिक्षक पद हेतु पात्रता परीक्षा यानी कि टेट और सी टेट, आपके पास सी जी टेट या सी टेट होना चाहिए। चयन प्रक्रिया कैसी होगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग पदों के लिए अलग अलग करना है। एक पद के लिए दस गुने अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा, यह लिखा हुआ है। प्रशिक्षण सूची भी जारी की जाएगी और यहाँ पे लिखा हुआ है कि आ, किस प्रकार से आपका जो है चयन होगा। इसके अलावा आवेदित पद यहाँ पर देखिए, समस्त विज्ञापित पदों का सेवेंटी परसेंट आपसे अंक न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का साक्षात्कार होगा तीस परसेंट अंक का, टोटल सौ परसेंट इस प्रकार से आप समझ सकते हैं बांटा गया है। नियुक्ति अवधि तीन वर्षों के लिए यहाँ पर की जाएगी और राज्य सरकार के जो है आवश्यकता के आधार पर और संविदा आधार पर नियुक्ति की उपयुक्तता तथा कर्मचारी की कार्य क्षमता का आकलन करने के पश्चात अवधि बढ़ाई जा सकेगी, जो कि आगामी शासन के दिशा निर्देश के अनुसार होगी। संविदा जो नियुक्ति है, अगर त्याग देने की स्थिति में एक माह का वेतन आपको देना पड़ता है, अगर आप बिना सूचित किए देते हैं, ये गवर्नमेंट आपसे वसूल ही लेगा। या तो आप जॉब छोड़ना चाहते हैं तो एक महीने पहले सूचित कीजिए, तब आपका कुछ नहीं होगा। अगर डायरेक्ट बोलेंगे कि अब मैं नहीं आऊँगा कल से, तो आपको एक महीने की सैलरी जमा करनी पड़ेगी, ये नियम है। अभ्यर्थी के लिए पात्रता क्या क्या है, ध्यान से एक एक बिंदु को पढ़िए, बहुत ज़रूरी चीज़ है। अन्य निर्देश दिया गया है क्या क्या चीज़ है, आप एकदम ध्यान से इसको पढ़िएगा। ये देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करने के लिए महत्वपूर्ण निर्देश, कैसे आवेदन करना, तो जीमेल आईडी आपके पास होना चाहिए। कुछ नहीं करना, जाकर आपको आपका संपूर्ण जो दस्तावेज है ये देख सकते हैं, उसके बारे में जानकारी मांगी जाएगी, वो आपको गूगल फॉर्म के माध्यम से भर देना, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि अपनी समस्या अगर आपके पास कुछ आ रही है गूगल फॉर्म भर लेते तो इसमें आप ईमेल कर सकते हैं। जांजगीर चांपा जिले के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, जितने भी पद हैं पदों के सामने उसके जो है लिंक दिए होंगे, आप जाकर पद यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर उसके लिए आवेदन करने के लिए लिंक दिया होगा, उसमें आप जाकर उस लिंक पर क्लिक करके अपना आवेदन कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। और कुछ इस प्रकार इसमें कोई आवेदन पत्र का प्रारूप तो आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ऑनलाइन होने वाला है। तो ये बहुत ही बेहतरीन जानकारी आपको मैं दिया है हिंदी और इंग्लिश बोथ मीडियम के लिए, दोनों ही माध्यम के विद्यार्थी के लिए, बेरोजगारों के लिए या जो शिक्षक बनना चाहते हैं उनके लिए। I hope आपको मैंने बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश की, आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा भी फायदेमंद लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा दोस्तों। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारी भर्ती विज्ञापन छत्तीसगढ़ में आ रही है जिसकी जानकारी आपको इस यूट्यूब चैनल पर लगातार मिलती ही रहेगी। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अच्छी भर्ती विज्ञापन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।